क्यों दिया माता पार्वती ने गौ माता को जूठन खाने का श्राप? तीज का पहला दिन था और माता पार्वती ने तीज का व्रत रखा था। लेकिन जब पार्वती माता के व्रत खोलने का समय हुआ, तब भगवान शिव को उनके साथ थोड़ी हँसी ठिठोली करने का मन हुआ और माता पार्वती को चिढ़ाने के लिए कहीं छिप गए। अब माता पार्वती के व्रत खोलने का समय था, इसलिए वह भगवान शिव को ढूंढ रही थी। उन्होंने शिव जी को हर दिशा में हर जगह ढूंढा, गुफा, जंगल, पहाड़, लेकिन माता पार्वती जी को शिव जी कहीं भी नहीं मिले। और अंत में थक हार कर माता पार्वती एक खाली मैदान में बैठ गई और शिव जी के अंदर आने का इंतज़ार करने लगी। समय बीतता गया, लेकिन भोलेनाथ नहीं आए। फिर माता पार्वती ने सोचा कि भगवान शिव तो समग्र सृष्टि के नाथ हैं, उन्हें कहाँ क्या हो रहा है सब पता होता है और ऐसे में वह पार्वती माँ को पूजा करते हुए भी ज़रूर देख लेंगे और अपने आप ही प्रकट हो जाएँगे। यही सोचकर माता पार्वती ने एक मिट्टी का शिवलिंग बनाया और उसकी पूजा करने लगी। और जैसा कि पार्वती माता ने सोचा था, वैसे ही भगवान शिव यह सब कुछ अदृश्य होकर देख रहे थे और मन ही मन मुस्कुरा रहे थे। और जैसे ही माता पार्वती जी की पूजा संपन्न हुई, शिव जी वहाँ प्रकट हुए और माता पार्वती को चिढ़ाते हुए बोले, देवी, आपने तो अकेले ही पूजा कर ली, आप मेरी प्रतीक्षा भी नहीं कर पाए, ऐसा क्यों? तब पार्वती जी ने कहा, हे प्रभु, मैंने तो आपका बहुत इंतज़ार किया, लेकिन सूर्यास्त हो चुका था और रात होने वाली थी, इसलिए मैंने शिवलिंग बनाकर आपकी पूजा कर ली और अपना व्रत संपूर्ण किया। यह बात सुनकर शिव जी ने फिर ठिठोली करते हुए कहा, मैं तुम्हारी बात पर कैसे विश्वास कर लूँ? क्या इस बात का कोई साक्ष्य है? तब माता पार्वती ने थोड़ी दूर एक गाय को खड़े हुए देखा। तब माता पार्वती ने कहा, ये गाय मेरी पूजा की साक्षी है, आप इन्हीं से पूछ लीजिए। लेकिन वह गाय भी भोलेनाथ की यह हँसी ठिठोली के बारे में जानती थी, जिस वजह से जब शिव जी ने उन्हें माता पार्वती की पूजा के बारे में पूछा, तब गाय ने ना में सर हिलाया और शिव जी ने हँसते हुए उनसे कहा कि वह बस उनसे थोड़ी हँसी ठिठोली कर रहे थे और वह सच जानते हैं। लेकिन अपने पति के सामने झूठा कहलाने का कलंक माता पार्वती को सहन न हुआ और उन्होंने गाय को श्राप देते हुए कहा, जिस तरह आज तूने झूठ बोला है, उसी तरह अब तुझे जूठन ही खानी होगी। भले न तुझे अच्छे से अच्छा भोजन क्यों न मिले, लेकिन तू जूठन ही के पीछे भागेगी।
यह सुनकर गौ माता बहुत ही दुखी हुई और तब शिव जी ने पार्वती जी को बताया कि उस गाय ने मेरे कहने पर ही झूठ बोला था और उसका इसमें कोई दोष नहीं है। यह बात सुनकर माता पार्वती को अपने श्राप पर बहुत दुख हुआ और उन्होंने गौ माता को यह आशीर्वाद दिया कि वह दिव्य जन्मा है और उनके सभी गुण जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, लेकिन उनका दिया गया श्राप अब नहीं टल सकता। दोस्तों, यह थी आज की कहानी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और तभी से हम तीज पर मिट्टी या रेत के भोलेनाथ बनाकर उनकी पूजा करते हैं। Thanks for watching.